हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। दोस्तों आज हम लोग बेसिकली बात करेंगे बिहार ANM भर्ती जो 10,709 पदों पर आई थी उसकी CUT OFF क्या होने वाली है। अभी तक आपने यूट्यूब पर देखा होगा कि बहुत सारे यूट्यूबर जो हैं वो अपने अपने हिसाब से CUT OFF बताए थे, और जो भी आज हम लोग बात करेंगे मतलब जो पिछले ईयर का जो CUT OFF था उसको देखकर हम बात करेंगे कि हो सकता है पिछले ईयर के मुताबिक जो CUT OFF होने वाली है एक से दो परसेंट इधर उधर हो, ज़्यादा का मायने नहीं रखता है, लेकिन फिर भी एक से दो परसेंट का इधर उधर हो पिछले मुताबिक हम लोग देखेंगे और बात करेंगे, फुल एनालिसिस करेंगे किनका होगा या किनका नहीं होगा, किनका हो सकता है, इन सभी चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। तो चलिए हम लोग सेशन सेशन शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए चलिए आगे हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम एस सी एस टी की बात करेंगे दोस्तों। देखिए चूँकि एस सी एस टी की बात करें तो देखिए एस सी एस टी का CUT OFF क्या रहने वाला है। चूँकि अगर सपोज कीजिए कि आपका नब्बे परसेंट CUT OFF मार्क्स है ANM में, कितना नब्बे परसेंट है, और उस नब्बे परसेंट में आयोग क्या करेगा, जीरो पॉइंट सिक्स से गुना करेगा, यानी क्या हो जाएगा नौ छः चौवन, यानी चौवन परसेंट। आपने देखा होगा कि स्क्रूटनी में जो भी आपको चेक करने के लिए दिया गया है उसमें किसी का 52 परसेंट, किसी का चौवन परसेंट, तो क्या चौवन परसेंट यानी ये इसको देख कर लाया है आयोग ने, 0.6 से मल्टीप्लाई करने के बाद लाया है, यानी 0.6 से गुना करने के बाद जो एस सी एस टी का जो CUT OFF होने वाला है वो होगा 45 से 52 के बीच। क्या होगा ये गुना करने के बाद है, ये जो 45 से 52 का जो CUT OFF रहने वाला है आप लोगों का, वो समझ लीजिए क्या, यानी 0.6 से गुना करने के बाद ये होगा। और आपका मार्क्स कितना होना चाहिए एनए में, यानी 75 से लेकर 82, 75 से लेकर 82 परसेंट है तो आपका सिलेक्शन होने की संभावनाएं हैं। ये हम संभावनाएं बता रहे हैं, पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर कि, किसी का मान लीजिए 46 है, हो सकता है, किसी का 49 है, हो सकता है, यानी 45 से लेकर 52 के बीच में जितने लोग होंगे उनका हो सकता है, यानी किसी का 49 से 0.5 है तो उनका भी हो सकता है। अगर किसी का अगर अगर किसी का 44 है तो उनकी संभावनाएं आप 40 60 का संभावनाएं रख सकते हैं। हालांकि जिनका 45 से लेकर 52 के बीच में है उनका समझिए कि आप 90 से 95 परसेंट चांसेस आपके बन सकते हैं मेरिट बनने की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं आगे।
देखिए आगे हम लोग बात करते हैं कि इसका ओबीसी का, चूँकि ये जो ओबीसी डिपार्टमेंट है, ओबीसी, इसमें संख्या बहुत ज़्यादा होती है। कितना? बहुत ज़्यादा संख्या होती है ओबीसी में। तो इसका जो CUT OFF होने वाला है यानी 48 से लेकर 52 के बीच में होने वाली है। और आपको पता होना चाहिए ये जो है यानी 0.6 से गुना करने के बाद, यानी अगर सपोज कीजिए किसी का चौरानवे परसेंट है तो चौरानवे में आपको क्या करना है, पॉइंट सिक्स से गुना कर दीजिए। गुना करने के बाद जितना आता है वो समझ लीजिए आपका क्या हो गया, आयोग ने CUT OFF जारी किया। लेकिन अगर आपका एन एम मार्क्स 78 से 86 के बीच है तो आपका परसेंटेज लगभग इतना के ही बराबर आने आएगा। तो आप चेक करते रहेंगे अपना, ये हम संभावनाएं बता रहे हैं, फिक्स नहीं है, एक परसेंट दो परसेंट इधर उधर हो सकता है, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे यानी ई डब्ल्यू एस का। अभी आपने देखा होगा हाल ही में एक एन टी पी सी यानी रेलवे ग्रुप डी का एक रिजल्ट आया था, जिसमें ई डब्ल्यू एस की हम CUT OFF की बात करते हैं। हम बताएंगे, हालांकि ये थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर देते हैं ताकि जो लोग ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट लगाकर भरे होंगे उनको कितना बेनिफिट मिलने वाला है। देखिए 41 पर हो गया है ई डब्ल्यू एस का इस बार 41, यानी आप ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट लगाए हैं और 49 से 59 यानी 0.6 से गुना करने के बाद इतना आ रहा है, तो आपका संभावनाएं बन सकता है रिजल्ट होने का, मेरिट बनने का। और किसी का 49.5 होगा, संभावनाएं हैं, किसी का 50 है उनका भी संभावना है, किसी का अगर 51 है उनका भी संभावनाएं है, और जिनका लगभग ऊपर है उनका तो और समझ लीजिए सोने पर सुहागा है। इसके लिए एन ए में आपका मार्क्स कितना होना चाहिए, यानी 75 से लेकर 82 के बीच में होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 75 से लेकर 82 के बीच होना चाहिए। और किसी का 76 है, 78 है, उन सब इसी के बीच आएगा दोस्तों। तो ये क्राइटेरिया पूरा करते हैं तो आप चांसेस रख सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं हम लोग। इसके बाद हम लोग बात करेंगे जनरल। जनरल में अब समझ लीजिए दोस्तों, अगर आप जनरल से हैं तो जनरल वाले तो भरे ही होंगे, अगर एससी वाले भी होंगे तो इसमें वो भी भर देते हैं, ओबीसी वाले होते हैं वो भी भर देते हैं, एसटी वाले हैं, यानी इसमें लगभग सब लोग भर देते हैं दोस्तों। जिनको रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं होती है वो लोग भी भर देते हैं। तो इसमें भी लगभग संख्या अच्छा खासा होता है। तो संख्या अच्छा खासा होगा तो जाहिर सी बात है CUT OFF हाई होगा। तो देखिए जनरल का जो CUT OFF होना चाहिए वो होना चाहिए आपका 52 से लेकर 56 के बीच। 52 से लेकर 56 के बीच अगर आपका पॉइंट सिक्स से गुना करने के बाद इतना आता है तो, और एन एम ए मार्क्स जो आपका मार्कशीट है उसमें अगर 87 से 92 परसेंट के बीच है तो आपकी संभावनाएँ चांस है मेरिट बनने की। अगर किसी का सपोज कीजिए 53.5 है उनका भी चांस है। अगर किसी का 52.5 है उनका भी चांस है। 54 है फिर भी चांस है। अगर इसमें परसेंटेज की बात करें, जैसे मार्कशीट में आपका परसेंटेज है 87 पॉइंट समथिंग है तो भी चांस है, 88 है चांस है। तो ये था आपका क्या परसेंटेज यानी CUT OFF. पिछले ईयर के मुताबिक मैंने बताया है। यूट्यूब पर बहुत सारे यूट्यूबर होंगे, आपको अपने अपने हिसाब से बताए होंगे, लेकिन मैंने जो बताया पिछले ईयर के मुताबिक बताया, आप अपना देख सकते हैं। या आप जाएंगे BTSC के साइट पर, वहां से भी आप प्रीवियस ईयर का जो भी CUT OFF है आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं, वहां से भी आप देख सकते हैं। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पेशेंस रखिए। अगर आप इन सारी जो मैंने बताया है क्राइटेरिया आपके पास है तो आपका रिजल्ट होगा। बहुत सारे लोग होंगे आएंगे आपके पास कि मुझे दे दीजिए, हम मेरिट में लिस्ट मंगा दे देंगे, दान दक्षिणा जिसको बोलते हैं, तो उन सब चीज़ों पर नहीं जाना है, सोच समझ कर कीजिएगा दोस्तों, ठीक ना। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर ये CUT OFF आप क्राइटेरिया को पूरा कर रहे हैं S C S T O B C general E W S, तो आप अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर सकते हैं, ठीक ना दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और हम लोग फिर मिलेंगे। जैसा जिस तरह के नोटिफिकेशन मिलेगा मैं बहुत जल्द आप लोगों को अपडेट देता रहूँगा।